Hello students, welcome to the D chemistry classes. Video के इस पार्ट में हम जानेंगे कि जो मेंडलीफ ने क्लासिफिकेशन किया था एलिमेंट्स का, उसका बेसिस क्या था, ठीक है। मेंडलीफ Periodic law के बारे में जानेंगे और उन्होंने जो दो पीरियोडिक टेबल डिज़ाइन की थी, सबसे पहले उन्होंने ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल दी थी, देन उसके बाद में उन्होंने Modern Periodic टेबल भी दिया था, तो उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि जो मेंडलीफ थे उन्होंने जो एलिमेंट्स को क्लासीफाई किया था वो एटॉमिक मास के बेसिस पर ही किया था। उन्होंने भी प्रीवियस साइंटिस्ट की तरह एटॉमिक मास को, उनके जो आपके एलिमेंट्स हैं उनको एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में रखा था। तो देखते हैं सबसे पहले जो मेंडलीफ का Periodic law है वो क्या है। देखिए मेंडलीफ जो थे उन्होंने 63 एलिमेंट्स को अरेंज किया था जो उस समय उनको पता थे, यानी कि जो आपका मेंडलीफ का टाइम पीरियड था उस समय 63 एलिमेंट्स इन्वेंट हो चुके थे और उन्होंने सारे एलिमेंट्स को अरेंज कर दिया था। तो इनका जो Periodic law था वो क्या था देख सकते हैं यहाँ पे, इसको हमने दो स्टेटमेंट में कन्वर्ट किया है। The atom, atomic mass is the fundamental property of an element. कहने का मतलब है एटॉमिक मास जो है वो सारी पीरियोडिक प्रॉपर्टीज से रिलेटेड था, तो इसको उन्होंने फंडामेंटल प्रॉपर्टी कंसीडर किया था। इसको अगर दूसरे वर्ड्स में हम कहें तो ये कह सकते हैं द फिजिकल, यहाँ पे मेंशन किया है the physical and chemical properties of elements are periodic function of their atomic masses. यानी कि जो आपका physical and chemical property, property आपका दो टाइप का हो सकता है, ठीक है, या तो केमिकल या फिजिकल। तो जो आपके फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टीज़ होते हैं एलिमेंट्स के, वो पीरियोडिक फंक्शन होते हैं एटॉमिक मासेस के। जिस एलिमेंट का है उस एलिमेंट के एटॉमिक मास के पीरियोडिक फंक्शन होता है, यानी कि उनमें पीरियोडिकली चेंज आता है, जिसकी वजह से उनको पीरियोडिक फंक्शन बोला जाता है। तो यहाँ पर ये जो आपके दोनों स्टेटमेंट हैं, इन दोनों को हम Mendeleeff s Periodic law कह सकते हैं। तो या तो अगर ये एग्जाम में आता है या तो आप ऊपर वाला लिखिए, ठीक है, या फिर आप ये मेंशन करिए। ज़्यादातर बुक्स में आपको ये जो नीचे मेंशन किया है सेकंड पोजीशन पे हमने, ये आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका मेंडलीफ का Periodic law है। इसी लॉ को यूज़ करके उन्होंने ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल डिज़ाइन की थी। तो उससे पहले एक चीज़ हम ये जान लेते हैं, जो अभी यहाँ पर हम पीरियोडिक, पीरियोडिक फंक्शन की बात कर रहे थे, यहाँ पर देखिए physical and chemical properties of elements are periodic function. तो पीरियोडिक फंक्शन जो है इसकी वजह से एक नया वर्ड उस समय डेवलप हुआ जिसको हम पीरियोडिक सिटी बोलते हैं। तो कभी-कभी आपका शॉर्ट नोट में पूछ लिया जाता है कि पीरियोडिक सिटी क्या है, तो आइए पीरियोडिक सिटी को भी जान लेते हैं। देखिए जो आपका ये रिपीटिशन है फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ में जो रिपीटिशन है on the basis of atomic masses, इसी को हम पीरियोडिक सिटी बोलते हैं। तो यहाँ पर हमने मेंशन भी किया है the repetition of properties. Properties में आपकी दोनों प्रॉपर्टीज़ हैं, physical and chemical of elements at regular interval. Regular interval का मतलब है एक के बाद में एक रेगुलर पैटर्न में वो चेंज हो रहे हों, इज़ नोन एज या इज़ कॉल्ड पीरियोडिसिटी। ठीक है, जो आपके आपकी जो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उनमें जो रेगुलर चेंज आ रहा है एक पर्टिकुलर इंटरवल के बाद में, उसी को हम पीरियोडिसिटी बोलते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये आपका एक शॉर्ट नोट में आने वाला टर्म है जो कि पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स से रिलेटेड है। तो इस चीज़ को आप अच्छे से देख लीजिए और उसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद में आते हैं कि जब मेंडलीफ ने इतना सब डिज़ाइन कर लिया, इतना सब उन्होंने बोल दिया, उसके बाद में बात आई कि इनको हम अरेंज कैसे करें। तो जो 63 एलिमेंट्स थे उनको उन्होंने क्या किया, इंक्रीजिंग ऑर्डर में, उनके एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में उनको अरेंज किया in the form of table. एक उन्होंने टेबल डिज़ाइन की, जिसको हम पीरियोडिक टेबल बोल सकते हैं या फिर ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल बोल सकते हैं। ये जो टेबल था आपका, इसमें 12 हॉरिजॉन्टल लाइंस थी, ठीक है, एंड आपके जो 8 थे वर्टिकल कॉलम्स थे। तो जो वर्टिकल कॉलम्स थे उनको पीरियड बोला गया और जो हॉरिजॉन्टल लाइंस थी उनको ग्रुप बोला गया। तो यहाँ पर इसको हम क्या करेंगे, अभी एक डायग्राम से भी क्लियर करेंगे, ठीक है। तो ये जो आपका मेंडलीफ का ओरिजिनल Periodic law है, सॉरी ओरिजिनल टेबल है, उसको सबसे पहले हम देखेंगे, इसको मैं फ़ोटो के माध्यम से आपको दिखाएंगे। और उसके बाद में ये जो आपके एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं या फिर डिफेक्ट्स हैं, इनकी भी हम चर्चा करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका मेंडलीफ का ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल है, ठीक है। इसमें कुछ आपके वर्टिकल कॉलम्स हैं जिनको हम पीरियड बोलते हैं, और जो आपके वर्टिकल कॉलम्स हैं इनकी अगर हम बात करें तो ये आपके जो वर्टिकल कॉलम्स हैं ये आपके 12 कॉलम्स हैं, ठीक है, सॉरी, और ये जो आपके ग्रुप्स हैं ये 8 ग्रुप्स हैं, देख लीजिए इसको। ये आपका सबसे पहले मेंडलीफ ने डिज़ाइन किया था। इसके बाद में ये जो अभी आपने देखा है मेंडलीफ का ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल, इसके एडवांटेजेस एंड डिफेक्ट्स के बारे में भी हम डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि इनसे भी एक नंबर का क्वेश्चन आपका आ जाता है एग्जाम में। तो देखिए यहाँ पर मेंशन किया है हमने advantages of Mendeleeff's original periodic table. जो अभी आपने इसको देखा है वो आपकी क्या थी, वो आपकी मेंडलीफ्स ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल थी। इसके एडवांटेजेस दो हैं आपके, convenience in the study of properties of element. यहाँ पर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो, अ, एटॉमिक मासेस के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज हैं, तो इनमें थोड़ा जो आपकी प्रॉपर्टीज़ हैं, फिजिकल हो या केमिकल हो, उनको पता लगाना थोड़ा सा ईजी होता है, उनमें थोड़ा सा, अ, उनको उनमें थोड़ी सी हेल्पफुल रहती है। तो ये जो पीरियोडिक टेबल है ये हेल्पफुल है study of properties of elements, यानी कि जो आपके एलिमेंट्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करने में हेल्पफुल है। सेकेंड पॉइंट है helpful in determining the correct atomic masses of element. जैसे आपका कोई बैक में कोई एटॉमिक, अ, कोई आपका एलिमेंट है, उसका एटॉमिक मास गिवन है, नेक्स्ट जो आपका एटॉमिक, अ, एलिमेंट है उसका अगर नहीं पता है तो आप उसको, अ, क्या कर सकते हैं, पता कर सकते हैं, क्योंकि वो जो टेबल है वो इंक्रीजिंग, अ, जो आपके एटॉमिक मास है उनके इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही बनाई गई है। तो आप इसको आसानी से जज कर सकते हैं कि जो नेक्स्ट एलिमेंट है उसका एटॉमिक मास क्या होगा। तो ये आपके दो एडवांटेजेस हैं, इनसे एक नंबर का क्वेश्चन जरूर आता है, तो इनको आप लर्न रखिएगा। दूसरी बात ये आती है जो आपकी मेंडलीफ की ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल है, इसके फेल होने के रीज़न क्या हैं। इन्होंने एक और भी टेबल डिज़ाइन की थी जिसको हम बोलते हैं मेंडलीफ Modern Periodic table, ठीक है, मेंडलीफ Modern Periodic table. इसके बाद में हम जानेंगे। सबसे पहले जो आपकी ओरिजिनल टेबल है उसके डिफेक्ट्स जान लेते हैं, जिसकी वजह से ये फेल हो गया। देखते हैं यहाँ पे सबसे पहला है change in the order of atomic masses. कुछ आपके ऐसे एलिमेंट्स थे जिनके ऑर्डर चेंज थे, ठीक है, ज़्यादा वाला एटॉमिक मास वाला पहले एलिमेंट रख दिया गया और कम एटॉमिक मास वाला बाद में रख दिया गया। तो एक ये प्रॉब्लम थी इसमें, एक ये एक्सेप्शन था। सेकेंड है आपका lack of proper position for new elements. जो आपकी मेंडलीफ ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल थी उसमें वैकेंट स्पेस बहुत कम थे, ठीक है, जिससे ये माना गया कि फ्यूचर में अगर कोई नए एलिमेंट्स, न्यू एलिमेंट्स इन्वेंट होते हैं तो उनको हम कहाँ रखेंगे। तो वो जो आपकी ये जो आपकी मेंडलीफ्स ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल थी इसमें पोजीशंस की कमी थी, ठीक है, जो नए एलिमेंट्स थे आएंगे फ्यूचर में उनके लिए कोई पोजीशन उसमें या कोई प्लेस नहीं रखा गया। थर्ड है आपका discovery of isotopes and isobars, ठीक है। डिस्कवरी का मतलब है यहाँ पे देखिए, जब आइसोटोप्स और आइसोबार्स आपके डिस्कवर हो गए तो एक प्रॉब्लम ये भी आ गई कि वो भी आपके सेम एलिमेंट के कंपाउंड थे, बट आपके क्या थे, देखिए आइसोबार्स जो थे डिफरेंट मासेस के थे, आइसोटोप्स जो थे आपके डिफरेंट वो थे। तो ये जो आइसोटोप आइसोबार्स हैं ये भी आपके सिमिलर एलिमेंट्स थे, तो इनको भी उसमें जगह मिलनी चाहिए थी बट नहीं मिल पाई, तो इस वजह से ये जो डिस्कवरी है ये थोड़ा सा डिस्प्यूटेड रही और एक डिफेक्ट बनकर सामने आ गई। तो ये आपके जो थ्री पॉइंट्स हैं ये आपके ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल थे किसके रिजेक्शन के लिए, मेंडलीफ्स ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल के रिजेक्शन के लिए। तो इनको नोट कर लीजिए फटाफट। और अभी हम मेंडलीफ की Modern Periodic टेबल की भी चर्चा करेंगे और उसके भी एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में जानेंगे। अब हम जानेंगे कि जो Modern Periodic टेबल है वो किस बेसिस पे बनाई गई थी, उसको किसने बनाया था। तो अभी जो आपने प्रीवियसली स्टडी किया है उसमें हमने आपको बताया है कि जो मेंडलीफ ने पीरियोडिक टेबल बनाई थी या ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल थी, उन्होंने एटॉमिक मासेस के बेसिस पर बनाई थी। उनके ही एक स्टूडेंट थे जिनका नाम मोजले था, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, जब रेडियो एक्टिविटी, आइसोटोप्स, आइसोबार्स की इन्वेंशन हो गई, उसके बाद उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जो आपका एटॉमिक नंबर है वो फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, ठीक है, न कि आपका एटॉमिक मास। तो उन्होंने जब ये ऑब्जर्व किया एलिमेंट्स के लिए कि एटॉमिक नंबर उनकी फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, और जब उन्होंने एटॉमिक नंबर के बेसिस पर एक पीरियोडिक टेबल डिज़ाइन की, तो उसमें उन्होंने ये पाया कि वो मेंडलीफ की जो पीरियोडिक टेबल है उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है। तो बाद में उन्होंने जो आपका पीरियोडिक लॉ था जो मेंडलीफ ने दिया था, जिसको हम कहते हैं Mendeleeff s Periodic law, उसको उन्होंने मॉडिफाई कर दिया। तो यहाँ पर इस, इस जो ये जो आपका मेंशन है Modern Periodic law, इसको मॉडिफाइड Mendeleeff s Periodic law भी कह सकते हैं, ठीक है। तो जो Modern Periodic law है वो मोजले ने दिया था, इसको ध्यान रखिएगा। क्या दिया था ये देख लेते हैं। The physical and chemical properties of elements are periodic function of their atomic masses. और ये जो इससे पहले मेंडलीफ ने दिया था उसमें उन्होंने क्या किया था, उसमें उन्होंने बोला था कि जो आपके, एक मिनट यहाँ पे इसको सही कर लीजिए, एटॉमिक नंबर होगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ये आपका पीरियोडिक लॉ था मेंडलीफ ने दिया था, और ये जो अभी आप स्टडी कर रहे हैं ये आपका मोजले ने दिया था। तो जो भी आपका पीरियोडिक प्रॉपर्टी है वो एटॉमिक नंबर के फंडामेंटल होता है, जो भी उसमें चेंज होता है पीरियोडिकली वो आपका एटॉमिक नंबर के बेसिस पर होता है। तो मोजले ने जब इतना आइडेंटिफाई कर लिया, ऑब्जर्व कर लिया, तो उन्होंने एक नई टेबल डिज़ाइन की जिसको हम बोलते हैं Mendeleeff's Modern Periodic टेबल, ठीक है, या Modern Periodic टेबल। तो मो-, मोजले ने क्या किया, पहले जो आपके एलिमेंट्स एटॉमिक मासेस के, के बेसिस पर, अ, अरेंज किए गए थे, क्लासीफाई किए गए थे, उन्हीं एलिमेंट्स को उन्होंने एटॉमिक नंबर के बेसिस पर क्लासीफाई किया और बहुत सारे एलिमेंट्स को उन्होंने क्लासीफाई कर डाला। तो जो आपकी मेंडलीफ की Modern Periodic टेबल है, ठीक है, Modern periodic table जो है उसमें जो स्पेस वाली प्रॉब्लम थी ओरिजिनल टेबल में वो भी रिमूव हो गई और बहुत सारे इसमें जो करेक्शंस थे वैलेंसी में, एटॉमिक मासेस में, वो भी आपके हो गए। तो एक एक करके हम जानेंगे जो Modern Periodic Table है उसके फीचर्स क्या हैं। देखिए Modern Periodic Table को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, एक तो हॉरिजॉन्टल रोज में एंड वर्टिकल कॉलम्स में। यहाँ मेंशन किया है modern periodic table is divided into horizontal rows and vertical columns. Horizontal rows are called period. जो आपके हॉरिजॉन्टल रोज हैं इस तरह से ऐसे, उनको बोलेंगे पीरियड्स, एंड जो आपके वर्टिकल कॉलम्स हैं टॉप टू बॉटम इस तरह से, उन्हें हम बोलेंगे ग्रुप्स। तो अभी जो पीरियोडिक टेबल आपको हम दिखाएंगे उसमें आपको दिखेगा जो इस तरह के कॉलम्स हैं उन्हें ग्रुप बोलेंगे और जो इस तरह के रोज हैं उन्हें हम पीरियड बोलेंगे। अब इनके फीचर्स जान लेते हैं। देखते हैं यहाँ पे जो short period, very short period, long period and very long period, इनका मतलब क्या होता है जो आपकी Modern Periodic Table में होते हैं। देखिए फर्स्ट पीरियड जो है आपका, यहाँ पर हम इसको इस तरह से मेंशन किए दे रहे हैं। फर्स्ट पीरियड जो है उसमें केवल दो एलिमेंट होते हैं, ठीक है। तो जो दो एलिमेंट वाला है पीरियड उसको हम वेरी शॉर्ट पीरियड बोलते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, ये आपका short answer type multiple choice में भी आ सकता है। जिसमें सबसे कम एलिमेंट है यानी कि दो एलिमेंट हैं उसको वेरी शॉर्ट पीरियड बोलते हैं। सेकेंड जो है आपका, सेकेंड एंड थर्ड, ये जो आपके पीरियड हैं इनमें एट एट एलिमेंट्स होते हैं और इन्हें हम बोलते हैं शॉर्ट पीरियड, ठीक है। एट एट एलिमेंट्स होते हैं किसमें, सेकेंड एंड थर्ड पीरियड में, उसे हम बोलते हैं very sorry short period. Fourth and fifth period जो है आपका, फोर्थ एंड फिफ्थ पीरियड जो है आपका, उसमें एटीन एटीन एलिमेंट्स होते हैं दोनों में और दोनों को हम लॉन्ग पीरियड बोलते हैं। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, एटीन एटीन एलिमेंट्स वाले पीरियड को लॉन्ग पीरियड बोलते हैं। सिक्स्थ एंड सेवेंथ पीरियड में थर्टी टू एलिमेंट्स हैं, इन दोनों को हम वेरी लॉन्ग पीरियड बोलते हैं। तो देखिए यहाँ से एक कंक्लूजन निकल के आता है, जिस पीरियड में दो एलिमेंट हैं उसे वेरी शॉर्ट पीरियड बोलेंगे, जिस ग्रुप में या सॉरी जिस पीरियड में एट एलिमेंट्स हैं उनको हम शॉर्ट पीरियड बोलेंगे, और जो 18 एलिमेंट्स वाले पीरियड हैं उन्हें हम लॉन्ग पीरियड बोलते हैं, एंड जो आपके 32 एलिमेंट्स वाले पीरियड हैं उन्हें हम वेरी लॉन्ग पीरियड बोलते हैं। तो ये शॉर्ट आंसर टाइप में क्वेश्चंस में आपको मिल सकता है, तो इसको आप लर्न रखिएगा। और ये आपके साइलेंट फीचर्स हैं, ये आपके कैरेक्टर्स हैं Modern Periodic Table के, जो कि बहुत ही फंडामेंटल एंड बेसिक हैं। नेक्स्ट आपका है इनके जो एडवांटेजेस हैं मेंडलीव की Modern Periodic टेबल के, उनके बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए, ये जो आपकी नई Modern Periodic टेबल डिज़ाइन हुई तो उसमें से बहुत सारी चीज़ें हम लोगों के लिए हेल्पफुल हो गई। सबसे पहला तो ये रहा कि हेल्पफुल इन स्टडी, जो हम एलिमेंट्स की स्टडी करते हैं वो काफ़ी हेल्पफुल हो गया, उसमें काफ़ी हमें रिलीफ मिलती। नेक्स्ट आपका है discovery of new elements and its properties. हमें ये भी पता चल जाता है कि जो न्यू इनकमिंग एलिमेंट्स होगा उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होगी, ठीक है, उसका एटॉमिक नंबर क्या होगा, सारी चीज़ें हमें पहले से ही पता होती हैं। तो एक ये भी इसमें एडवांटेज था। थर्ड आपका है करेक्शंस इन एटॉमिक मासेस। जब ये पीरियोडिक टेबल आपकी डिज़ाइन हो गई on the basis of atomic number, तो बहुत सारे इसमें करेक्शंस भी हो गए जो आपके एटॉमिक मास से रिलेटेड थे। लास्ट है आपका करेक्शंस इन वैलेंसीज। कुछ आपके एलिमेंट्स ऐसे थे जिनकी वैलेंसी अनडिफाइंड थी या फिर, अ, डाउटफुल थी। इस टेबल के डिज़ाइन होने के बाद में वो जो आपके एलिमेंट्स थे उनकी वैलेंसीज में भी करेक्शन हो गया। तो ये जो आपकी Modern Periodic टेबल है इसको अभी हम देखेंगे कि इसमें कैसे इसको 7 पीरियड्स एंड 9 ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। यहाँ पे जो आपके इनर्ट गैस एलिमेंट्स हैं उनको देखिए, जीरो ग्रुप में सबसे लास्ट में राइट साइड में देखेंगे वहाँ पे आपको मिलेगा जीरो ग्रुप, यानी कि हीलियम, नियॉन, ठीक है, इन सारी चीज़ों को यहाँ मेंशन कर दिया गया है। और मेटल्स को फर्स्ट ए सेकेंड ए में मेंशन किया गया है। नीचे आपकी दो सीरीज दिख रही हैं, लैंथेनाइड्स एंड एक्टिनाइड सीरीज, ठीक है। तो ये आपका जो है मेंडलीव का Modern Periodic टेबल है जो कि मोजले ने इसमें करेक्शन किया था। तो यहाँ पर जो Modern Periodic law है उसको हम मोजले पीरियोडिक लॉ भी बोल सकते हैं या फिर मॉडिफाइड Mendeleeff s Periodic law भी बोल सकते हैं। इसको नोट कर लीजिए। और अभी हम इसके डिमेरिट्स जानेंगे, एडवांटेज हम स्टडी कर चुके हैं। अब हम जानेंगे कि जो आपकी Modern Periodic टेबल है, मेंडलीफ की Modern Periodic टेबल, उसके डिमेरिट्स क्या हैं, उसके फेलियर्स क्या थे। देखिए, सबसे पहला आपका है पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, इसका मतलब ये है कि जो हाइड्रोजन है मेंडलीफ की जो Modern Periodic टेबल है इसमें हाइड्रोजन को दो प्लेसेस पर रखा गया है। एक तो एल्कली मेटल के साथ में रखा गया है और दूसरा आपका जो हैलोजन्स हैं उनके साथ रखा गया है। तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन है उसकी पोजीशन फिक्स नहीं है, तो ये आपका एक है डिमेरिट्स या फिर फेलियर। इन्होंने हाइड्रोजन को दोनों प्लेसेस पर मेंशन किया है क्योंकि हाइड्रोजन दोनों से ही रिजेम्बलेंस शो करता है, उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो एल्कली मेटल से भी मिलती जुलती हैं और हैलोजन से भी मिलती जुलती हैं, तो ये एक इसमें प्रॉब्लम थी। सेकंड आपका है dissimilar elements are placed together in the same group. देखिए यहाँ पर जो एग्जाम्पल यहाँ पर दे रहे हैं, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ये आपके क्या हैं, ये आपके एक ग्रुप के एलिमेंट्स हैं। Are placed along with unreactive coinage metal. Coinage metal का वो जिनसे सिक्के बनते हैं, कॉइन बनते हैं, कॉपर है, एजी है, एयू है, यानी कि कॉपर, सिल्वर एंड गोल्ड, इनके अलोंग उनको रख दिया गया है। जबकि आपके ये कॉइनेज मेटल्स हैं, ये अनरिएक्टिव मेटल्स हैं, और ये जो आपके lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium हैं, ये बहुत ही हाईली रिएक्टिव मेटल्स हैं। तो ये देखिए यहाँ पर डिसिमिलर एलिमेंट्स हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट हैं, बट इनको सेम उसमें रख दिया गया है। तो ये एक प्रॉब्लम है, ये एक डिमेरिट्स है इसकी। थर्ड है आपका similar elements are placed separately. कहने का मतलब है इसी का उल्टा जो ऊपर लिखा था, कुछ आपके ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनकी प्रॉपर्टीज सेम है बट उनको डिफरेंट ग्रुप्स में प्लेस कर दिया, डिफरेंट प्लेसेस पे प्लेस कर दिया। कौन कौन से हैं देखिए, बेरियम है, थैलियम है, लेड है, सिल्वर है, ठीक है। ये आपके ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनकी प्रॉपर्टीज सिमिलर होती हैं बट इनको डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में रख दिया गया है, तो ये भी इसका एक डीमेरिट्स है। फोर्थ है आपका representation of only one valency. कहने का मतलब है कि कुछ आपके ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिनकी जो वेरिएबल वैलेंसी शो करते हैं, यानी उनकी वैलेंसी एक से ज़्यादा भी होती है। तो इसका कोई इसमें जिक्र नहीं किया गया, इस बात को उन्होंने मेंशन नहीं किया। और यहाँ पर एग्जांपल अगर हम लें तो कह सकते हैं यहाँ पर कॉपर है, जैसे आपका कॉपर टू वैलेंसी शो करता है वन एंड टू, तो कॉपर की केवल एक ही वैलेंसी, उन्होंने वैलेंसी के बारे में कुछ बताया ही नहीं, बताया भी तो केवल एक ही वैलेंसी बताई, वेरिएबल वैलेंसी का उन्होंने कोई भी स्टेटमेंट उसमें नहीं मेंशन किया। तो ये आपका था representation of only one valency, ये एक प्रॉब्लम रहा, ये एक फेलियर रहा इनका। लास्ट है आपका position of lanthanides and actinides. जो आपका अभी पीरियोडिक टेबल आपने देखा है उसमें लास्ट में यहाँ पर, ठीक है, सबसे नीचे दो सीरीज आपकी हैं फोर्टीन फोर्टीन एलिमेंट्स की, उनको लैंथेनाइड्स एंड एक्टिनाइड्स बोलते हैं। तो उनको पीरियोडिक टेबल में जगह नहीं मिली, उनको बाहर कर दिया गया, ठीक है। तो ये भी इसका एक फेलियर था, ये भी किसका डीमेरिट्स है। तो ये नोट कर लीजिए, एक एक नंबर के क्वेश्चंस में आपके डीमेरिट्स आ जाते हैं, उनको लर्न भी रखिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लॉन्ग फॉर्म या फिर extended form of periodic table के बारे में डिस्कशन करेंगे।